दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज हम लोग देखने वाले हैं YEAR FUNCTION के बारे में। ठीक है, तो ये YEAR FUNCTION जो है किस तरह से काम करता है, क्या है इसका यूज नहीं है, पूरा डिटेल में देखेंगे और किस तरह से काम करेगा। ठीक है, तो चलिए, ये जो YEAR FUNCTION है वो डेट एंड टाइम का Function है। और अगर इसका हम लोग लोकेशन की बात करें तो लोकेशन के लिए अगर आप फार्मूला सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे डेट एंड टाइम है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा YEAR. ठीक है, तो ये इस YEAR FUNCTION का किस तरह से काम होता है और इसका क्या-क्या काम है पूरा डिटेल में देख रहे हैं। चलिए चलते हैं वीडियो की ओर और, और देखते हैं। ठीक है, अगर मैं सीट की ओर आया हूं और यहाँ पे कुछ मेरे पास कुछ डेटा है, ठीक है, और इसका जैसे कि मुझे YEAR निकालना है, जैसे यहाँ पे कुछ डेट दिया हुआ, क्या डेट है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर नाइनटीन लिखा हुआ है और यहाँ भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर नाइनटीन लिखा हुआ है। ठीक है, तो इस दोनों में हम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, ये कौन सा YEAR का नाइनटीन है और ये कौन सा YEAR है, यहाँ ट्वेंटी है लिखा हुआ। तो इस टाइप के में हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए हम लोग YEAR FUNCTION का यूज करेंगे। ठीक है, तो अगर YEAR FUNCTION में जा रहे हैं तो अगर यहाँ पे मैं इक्वल टू लिखा और YEAR FUNCTION लिखा हुआ है ई ए आर, ठीक है, तो YEAR आ गया। देखिए यहाँ पे अगर यहाँ पे देखिए फार्मूला का आर्ग्यूमेंट में जाएंगे तो आपको क्या बोल रहा है, सीरियल नंबर। ठीक है, तो यहाँ पे पूछ रहा है सीरियल नंबर पूछ रहा है और इसका जो सीरियल नंबर मैं मान के चलिए ये डाल रहा हूँ। ठीक है, उसका return of the year date, date and integer of the range nineteen hundred to nine nine triple nine तक, इस YEAR तक आपको रिटर्न वैल्यू मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं ये यहाँ पे सीरियल नंबर इसको सेलेक्ट किया और ओके किया तो देखिए ये जो YEAR आ गया नाइनटीन नाइनटीन आ गया। ठीक है, और यहाँ पे अगर आप equal to YEAR FUNCTION use कर रहे हैं, ठीक है, YEAR FUNCTION यूज कर रहे हैं, नेक्स्ट क्या मांग रहा है, सीरियल नंबर मांग रहा है। अगर सीरियल नंबर ये आ रहा है तो ओके करो, तो देखिए दोनों में डिफरेंस देखिए, ये उन्नीस सौ उन्नीस का है और ये टू थाउजेंड नाइनटीन का है। लेकिन आप इस डेट को देखेंगे तो डेट में आपको पता नहीं चलेगा ये कौन सा YEAR है। आपको लग रहा है कि, कि नाइनटीन है, ये सेम ही YEAR है, लेकिन आप फार्मूला के अंदर जाओगे, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है वन नाइन नाइन नाइन, ठीक है, और यहाँ पे देखिए टू जीरो वन नाइन। तो इस तरह से हम लोग यूज कर रहे हैं YEAR FUNCTION और आपको पूरा क्लियरिटी जो है मिल रहा है। ठीक है, मान के चलिए कि कुछ डेट है, ये फर्स्ट नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी है और इसका जो है YEAR, इसमें कुछ मैं फाइव हंड्रेड डे के बाद जो है कौन सा YEAR आएगा, इस डेट में अगर फाइव हंड्रेड डेज में ऐड कर दिया तो इसके बाद कौन सा डे YEAR आएगा। तो यहाँ पे आप इक्वल टू लिखिए, क्या लिखेंगे वाई ई आर, ठीक है, YEAR लिखा, YEAR लिखा और यहाँ पे सीरियल नंबर कर दीजिए और ओके प्लस कर दीजिए फाइव हंड्रेड डेज। ठीक है, और फाइव हंड्रेड डेज ऐड किया है तो देखिए नेक्स्ट YEAR जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी आएगा। फाइव हंड्रेड अगर इस डेट में ऐड करेंगे फाइव हंड्रेड डेज तो, ठीक है, करेक्ट। और यहाँ पे सपोज अभी का टुडेज, टुडेज आज जो है मैं आज का YEAR के बारे में बात करूंगा, कौन सा YEAR मैं YEAR लिख रहा हूँ, YEAR FUNCTION, और आज का मैं now present, ठीक है, अभी कौन सा YEAR है, ठीक है, और यहाँ पे क्लोज किया ब्रैकेट, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज किया। देखिए आज क्या है, ये कौन सा YEAR है, 2020 20 आ रहा है, ठीक है। और आज ही मैं एक फार्मूला और यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, YEAR, ठीक है, YEAR, ठीक है, YEAR में जो है नौ, आज के डेट, ठीक है, आज का YEAR, आज का डेट सेलेक्ट करेगा, प्लस और आज के डेट के 365 डेज के बाद कौन सा YEAR आएगा, ठीक है, 365 डेज के बाद कौन सा YEAR आएगा, ठीक है, उसमें अगर किया तो देखिए 365 डेज के बाद कौन सा YEAR रहेगा, 2021 रहेगा, ठीक है। तो इसमें जो है आप जो है इसके फार्मूला के अंदर जो है ऐड करके आप जो है YEAR निकाल सकते हैं, या YEAR के अंदर आप डे भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है कंफ्यूजन नहीं होना है किसी भी डेट के लिए, आपको यहाँ पे पूरा सटीक सटीक जो है आंसर आपको मिलता रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग यूज करते हैं YEAR Function का, ठीक है। तो YEAR Function किस तरह से यूज किया आपको पता चल गया। और अगर इसका आर्ग्यूमेंट मैं फिर से बता रहा हूँ, YEAR Function, ठीक है, और YEAR Function का अगर आर्ग्यूमेंट में जाओगे तो आर्ग्यूमेंट में फिर से बता रहा हूँ, इसमें सीरियल नंबर मांग रहा है, आपको जो भी सीरियल नंबर देना है, और इसका जो वैल्यू जो आपको रिटर्न आएगा 1900 के बाद से ही रिटर्न आएगा, उससे पहले का जो है रिटर्न नहीं आएगा, ठीक है। मान के चलिए मैं चेंज करके एक बार देख ही लेता हूँ क्या आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो है 18 कर रहा हूँ, 1899। अभी देखिए वैल्यू जो है आपको एरर बता रहा है। क्या वैल्यू एरर बता रहा है, क्योंकि 1819 डाला हूँ यहाँ पे, तो इसमें जो आपको जो है यहाँ पे वैल्यू एरर आ रहा है। क्यों एरर आ रहा है, क्योंकि आपका जो है ये वैल्यू जो है 1900 के बाद से ही वैलिड है, 1900 से बाद से वैलिड ट्रिपल नाइन तक ही वैलिड है, उससे पहले का वैलिड इसमें नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए आपको जो है एरर मैसेज आ रहा था, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, और मिलते हैं कुछ न्यू ट्रिक न्यू आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर कुछ डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, ठीक है। So thank you.